बहुत से लोग सोचते हैं कि पंखे की अगर हम वाइंडिंग करवाएँगे तो उसकी स्पीड जो है कि कम हो जाएगी। और ऐसा अक्सर होता भी है, जब हम लोग अपने पंखे की वाइंडिंग करवाते हैं किसी दुकान पर ले जा करके, हमें पहले से डर होता है कि इसकी स्पीड कहीं कम ना हो जाए। हम दुकानदार को बोल देते हैं कि सर जी, पंखे की वाइंडिंग करते समय आप उसके अंदर जो तार है, उसके अंदर जो टर्ने है वो पूरे अच्छे से डालिएगा, बढ़िया से डालिएगा, ताकि हमारे पंखे की जो स्पीड है जितनी है उतनी ही रहे, उससे कम ना होने पाए। लेकिन दोस्तों, जब हम पंखे की वाइंडिंग करवा लेते हैं, उसके बाद में अपने घर पर ले आते हैं, अगर आप मिस्त्री हैं तो आपने भी देखा होगा कि जिस पंखे को आप वाइंडिंग करते हैं तो उसकी स्पीड कुछ कम हो जाती है। तो क्यों कम हो जाती है हमारे पंखे की स्पीड, क्या कारण होता है? तो दोस्तों मैं आपको वही आज बताने वाला हूँ। अगर आपका रूटर जो कि नीचे फंसा हुआ है इसके अंदर और आप अपने पंखे की जो कि फिटिंग कर रहे हैं और इसके साथ ही आप इसको इस तरह से फिटिंग कर देंगे, हैं, तो आपके पंखे की जो स्पीड है दोस्तों वो निश्चित है कि कम ही रहेगी, बढ़ेगी नहीं, जितना है उसकी आधी हो जाएगी इसकी स्पीड। इसका क्या कारण है, इसको अगर आप चेक करना चाहते हैं कि इसके अंदर कहाँ पर दिक्कत है, किसकी वजह से हमारे पंखे की स्पीड कम हो जाती है, तो दोस्तों आपको इस रूटर को जो है कि यहाँ जो रूटर है और ये स्टैंपिंग है, तो इस रूटर को आपको निकाल लेना होगा नीचे वाले में से, अगर फंसा हुआ है तो किसी भी तरह से आपको निकाल लेना है, है और जो निकल जाएगा तो ऐसा नहीं कि इसमें लगेगा नहीं, आराम से लग जाएगा, आप निश्चिंत रहिए इसके लिए। तो आपको क्या करना है, इस रूटर को निकाल करके आपको क्या करना है कि इसके अंदर आपको इस तरह से लगा लेना है, ऐसे लगा लेना है। और लगा करके आपको ये देखना है कि क्या आपकी जो स्टैंपिंग है और ये रूटर है दोनों बराबर में है, यानी कि ये ऊपर वाला हिस्सा नहीं देखना है आपको, आपको ये नीचे वाला हिस्सा जो नीचे वाला जो नीला नीला आपको नजर आ रहा है, है किसी में काला होता है किसी में नीला होता है, तो आपको इसको देखना है। और ये हिस्सा जो है कि आगे तक भी आया हुआ रहता है, यहाँ तक मैं आपको निकाल के दिखाता हूँ, देखिए, ठीक है। देखिए ये जो रूटर के इस वाले हिस्से पे जो आपको दिखाई दे रहा है ये वाला हिस्सा, इसके बराबर में आपका ये स्टैंपिंग आनी चाहिए, ठीक है। अगर इसके बराबर में स्टैंपिंग आ रही है, है फिर तो ठीक है, और अगर इससे ऊपर जा रही है, जैसे कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पे ऊपर जा रहा है, ये ऊपर निकला हुआ है, तो ये पंखे की निश्चित है कि इसकी स्पीड कम ही होगी। अगर आप चाहते हैं कि इसकी स्पीड जैसी पहले थी वैसे ही रहे तो आपके पंखे की वाइंडिंग वगैरह में कोई दिक्कत नहीं होती है, केवल यही दिक्कत होती है या तो ये, ये रूटर आपका ऊपर चला जाता है यानी कि स्टैंपिंग नीचे चली जाती है, या ऊपर चली जाती है। तो इस तरह से आपके रूटर के साथ में जब गैप हो जाता है यानी कि बढ़िया से फिटिंग नहीं हो पाती है, इसके कारण से आपके पंखे के अंदर जो कि स्पीड, चाहे मोटर हो, कोई रूटर है, किट है, कुछ भी है, अगर उसकी स्पीड कम हो रही है वाइंडिंग सही होने के बावजूद भी, तो यही कारण होता है। अगर आप इसको बराबर कर देंगे तो आपकी जो पंखे की स्पीड, मोटर की स्पीड सही आ जाएगी, बढ़िया आ जाएगी। तो इसको बराबर करने के लिए आपको ज़्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है, सिंपल तरीके से आप इस तरह से आप रख करके इसको हल्का हल्का ऐसे इसमें इस तरह से ठोक करके इसमें बिठा दीजिए। बिठा करके फिर से आप इसको इसको इस तरह से बिठा करके देखिए कि क्या अगर ये बराबर आ गया है फिर तो ठीक है, अच्छे से इसको ठोक लीजिए, ठीक है, अच्छे से ठोक लीजिए। और उसके बाद में आप देखिए क्या इसके नीचे वाले हिस्से के बराबर में ये आ गया है, तो देखेंगे आप तो पूरी तरह से ये चारों तरफ से ये बराबर हो गया है, ठीक है, कहीं से भी ना ही तो ऊपर है ना ही तो नीचे है। तो अब हम इसकी जब फिटिंग कर देंगे दोस्तों तो हमारा ये पंखा जो है कि पूरी फुल स्पीड में चलेगा, इसके अंदर एक आरपीएम का भी फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। और अगर आपकी जो स्टैंपिंग है वो ऊपर आने के बजाय बल्कि अंदर चली गई है, नीचे चली गई है, जैसा कि इसके अंदर आप देख रहे हैं, देख लीजिए, ठीक है। इसके अंदर जैसे कि आप देख रहे हैं कि इसके अंदर जो है कि अंदर चली गई है, यानी कि नीचे दबी हुई है। तो उसको आपको ऊपर करने के लिए क्या करना होगा, उसके लिए आपको इसके नीचे यानी कि बैरिंग और सापट के बीच में आपको जो है कि एक वार्सल लगाना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा उसके लिए आपको क्या करना है, पहले आपको इस तरह से अपने जो स्टैंपिंग है उसको बाहर निकाल लीजिए और बाहर निकालने के बाद में आप इस तरह से देखिए, जैसा इस प्रकार का कोई फाइबर का या लोहे का कोई वार्सल ले लीजिए और वार्सल लेकर के आपको बैरिंग के मतलब ऊपर में नहीं लगाना है, बैरिंग के नीचे लगाना है इस जगह पे, ठीक है। यहाँ पे आपको क्या करना है, सिंपल तरीके से हमने ये किट का वार्सल ले रखा है, इसलिए हमने यहाँ पे कट कर दिया थोड़ा सा ताकि आराम से लग जाए। इसका लोहे का भी वार्सल आता है, उसको आपको ले करके ऐसे आपको इसमें लगा देना है। दो तीन वार्सल या जितना आपको लगता है कि इसमें आ, हमें वार्सल लगाने की कितनी ज़रूरत है, इसके बराबर आ जाए, इतना ही आपको लगाना है इसमें, ठीक है। तो इसको दोस्तों वैसे तो हम जो इसमें वार्सल लगा रहे हैं, हैं लेकिन होता क्या है कि जब हमारी कंपनियों के किसी भी कंपनी का आपके पास पंखा आ रहा है तो उसके अंदर ये वार्सल यहाँ पे लगे हुए होते हैं, तभी इसके अंदर वार्सल की ज़रूरत होती है। अगर इसमें वार्सल पहले से लगा हुआ नहीं है तो इसके अंदर आपको वार्सल अलग से लगाने की ज़रूरत नहीं है कि आपको बराबर करना पड़ेगा। तो उसके बाद में क्या करना है, आपको इसको सिंपल तरीके से ऐसा इसको जो है कि ऐसे फिट कर लेना है, ठीक है। इसको फिट कर लेना है और उसके बाद फिट करने के बाद में जब आप उसके रूटर को लगाएंगे और लगाने के बाद जब आप इसको चेक करेंगे तो आप देखेंगे कि ये पूरी तरह से बराबर में आ गया है, कहीं से भी ऊपर नीचे नहीं है। तो आप देख सकते हैं हमने इसके अंदर वार्सल लगा दिया है। वार्सल लगाने के बाद ये सब तरफ से ये बराबर आ गया, इसका रूटर जो है कि स्टैंपिंग के पूरा का पूरा बराबर हो गया है, ठीक है। तो इस तरह से जब आप अपने पंखों की फिटिंग करेंगे दोस्तों तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, आपकी स्पीड की जो शिकायत है हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। आप लोगों के यही गलती होती है जिसके कारण कि आपके पंखे की वाइंडिंग करने के बाद बढ़िया से बढ़िया तार, बढ़िया से बढ़िया टर्ने डालने के बाद भी उसकी स्पीड कम रहती है, हैं, यही कारण होता है। तो आप लोग अगर इस बात का ध्यान रखेंगे तो आपका बहुत बड़ा फायदा होगा, कस्टमर का भी फायदा होगा और आपका नाम भी होगा। तो फिर आप जब भी पंखे की वाइंडिंग करते हैं और उसके बाद में जब उसकी फिटिंग करते हैं, चाहे किट की कर रहे हैं, चाहे सीलिंग फैन की, चाहे एग्जॉस्ट फैन की, किसी की भी, तो उसका रूटर और स्टैंपिंग आप बहुत बारीकी से देखिए। अगर एक एम एम, दो एम एम या तीन एम एम भी ऊपर नीचे होगा तो, तो आपके पंखे हो चाहे कूलर हो उसके अंदर स्पीड सही से नहीं बनेगी। तो आप फिटिंग करते समय इस बात का ध्यान जरूर रखें। कैसी लगी हमारी ये जानकारी मुझे कमेंट करके बताइएगा, और आप क्या जानना चाहते हैं ये भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, उसके ऊपर मैं अलग से वीडियो बना दूंगा। वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।